सो हेलो विजिटर्स, आज हम Dravyaguna paper 2 यानी कि प्लांट्स को देखेंगे कि कैसे हम प्लांट्स के सारे raspanchak सिर्फ थ्री ट्रिक्स में कवर करते हैं। बस उसके लिए हमें फर्स्ट ऑफ ऑल एक फ्लो चार्ट को समझना है जो कि ऑलमोस्ट सभी लोगों को लर्न भी होगा। इसके साथ ही हम वीडियो के एंड में ये भी डिस्कस करेंगे कि कैसे हमें पेपर टू यानी कि प्लांट्स को प्रिपेयर करना है और कौन-कौन सी मिस्टेक हमें नहीं दोहरानी है जो कि मोस्टली लोग पेपर टू में करते हैं। सो, हो सकता है कि वीडियो थोड़ी सी लॉन्ग हो जाए, तो चलिए शुरू करते हैं। जो भी हमारी ट्रिक होगी उसमें फर्स्ट रस को डिनोट करेगा, सेकंड गुण को डिनोट करेगा, थर्ड वीर्य और लास्ट विपाक को डिनोट करेगा। तो मोस्टली रस का सीक्वेंस सभी को पता है, रस का सीक्वेंस हमेशा मधुर, अम्ल, लवण, कटु, तिक्त, कसाई यही होता है। तो इसके सीक्वेंस में तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। उसके बाद चलते हैं गुण की ओर। गुण का ये सीक्वेंस पैटर्न हमें थोड़ा सा लर्न करना है। बाद बाकी वीर्य भी सभी को पता है, शीत होता है, उष्ण होता है और विपाक भी हमारे तीन होते हैं और वो भी इसी सीक्वेंस में होते हैं, मधुर, अम्ल और कटु विपाक। और गुण का ये सीक्वेंस लर्न करने से आपको प्लांट्स के raspanchak लिखने में तो ये हेल्प करेगा ही, साथ ही साथ पेपर फर्स्ट में जहाँ गुण बड़े मार्क्स में पूछा जाता है वहाँ हमें गुरु आदि गुरु आदि गुण, परादि गुण ये सब डिस्कस करने को आते हैं, तो वहाँ पे भी हमें ये लर्न करना है। तो बेस्ट होगा कि हम अगर एक सीक्वेंस को लेके चलते हैं तो हमें यहाँ भी काम आएगा और पेपर फर्स्ट में भी काम आएगा। वैसे अगर raspanchak की बात करें तो raspanchak के लिए हमें टेन तक ये सीक्वेंस याद हो तो इतना सफिशिएंट है, इतने से हमारे raspanchak कवर हो जाएंगे। तो चलिए अपनी ट्रिक की ओर चलते हैं। तो फर्स्ट ट्रिक है हमारी, फर्स्ट ट्रिक है हमारी पांच डॉक्टर अट्ठाईस नर्सेज बलूनी क्लासेस से सिलेक्ट हुए। तो हमने पहले भी बोला था जो हमारा फ्लो चार्ट है उसमें जो फर्स्ट वाला होगा वो हमेशा रस को डिनोट करेगा, सेकंड वाला गुण को, थर्ड वाला वीर्य को और फोर्थ वाला हमारे विपाक को डिनोट करेगा। तो देखते हैं, तो रस के, तो रस के जो हमारे फ्लो चार्ट में रस के पांचवें और डी, डी कौन से सीक्वेंस पे आता है, ए बी सी डी, तो डी हमारे फोर्थ पे आता है। तो रस के चौथे और पांचवें नंबर पे क्या है, तो रस के चौथे और पांचवें नंबर पर है, चौथे नंबर पर हमारा कटु रस है और पांचवें नंबर पर हमारा तिक्त रस है। तो इसका रस, इसका raspanchak का रस हो गया कटु और तिक्त, ठीक है। उसके बाद गुण के दूसरे और आठवें नंबर पे सीक्वेंस में कौन सा है, तो गुण के दूसरे नंबर पर हमारा लघु गुण है और आठवें नंबर पर हमारा रुक्ष है। तो इसका गुण हो गया लघु और रुक्ष। तो अब चलते हैं वीर्य की ओर। तो वीर्य बी यानी कि अल्फ़ाबेट बी कौन से नंबर पे होता है, दूसरे नंबर पे। तो फ्लो चार्ट में हमारे दूसरे नंबर पे कौन सा है? उष्ण वीर्य, तो इसका वीर्य हो जाएगा उष्ण वीर्य। ठीक है, अब चलते हैं विपाक के सी। तो विपाक का सी, तो विपाक के थर्ड नंबर पे ए बी सी, तो थर्ड नंबर पे हमारा कटु विपाक। तो इस ट्रिक की हेल्प से हमें हमारा raspanchak मिल गया। अब हम देखेंगे कि वे कौन-कौन से प्लांट हैं जिनका रस कटु तिक्त गुण लघु रुक्ष वीर्य उष्ण और विपाक कटु होता है। तो वो है हमारे ये टोटल फोर्टी प्लांट्स जिनका raspanchak ये है। तो हमें ये तो पता चल गया कि हमारे ये फोर्टी प्लांट्स हैं जिनका raspanchak की ये है। तो बात आ जाती है कि इन फोर्टी प्लांट्स को आखिर लर्न कैसे करें। तो इसके लिए हमने एक इजी mnemonic बनाया है, तो चलिए देखते हैं। तो हमारा mnemonic है, बाबूजी अगर आप अतिशीघ्र अपने राज में पूरे कुल से कुष्ठ या त्वचा रोग जैसी वृद्ध विडंबना को निकालना चाहते हो तो तीनों टाइम द्रोण पुष्पी फल खाओ। मतलब आ, इसे हम समझने के लिए ऐसे लर्न रख सकते हैं कि कोई बुजुर्ग बाबूजी हैं जिन्हें कि कुष्ठ रोग है और उन्हें कोई सजेस्ट कर रहा है कि अगर आप इस कुष्ठ रोग को मिटाना चाहते हो तो आपको तीनों टाइम द्रोण पुष्पी फल खाने हैं। तो चलिए इसे डिकोड भी कर लेते हैं। तो बाबूजी से हमें इजीली बाकुची प्लांट याद आ जाएगा, रिलेट भी कर सकते हो। अगर से हमें अगरू प्लांट याद आ जाएगा और आप से हमें अ से इसका अ से अर्क प्लांट याद आएगा, याद आ जाएगा, अ से अर्क प्लांट याद आ जाएगा और प से प्लास प्लांट याद आ जाएगा। अति से हम अतिविषा को रिलेट कर सकते हैं। शीघ्र से इजीली हमें शीघ्र याद आ जाएगा। अप से हमें अपामार्ग याद आ जाएगा। राज से हमें ऐसा कौन सा प्लांट है जो राज से रिलेटेड है, तो ऐसा हमारा भृंगराज है। भृंगराज, राज से हमें इजीली भृंगराज याद आ जाएगा। इसके भ से हमें भारंगी प्लांट इजीली याद आ जाएगा। म से हमें महानिम्ब याद आ जाएगा। पू से हमें पुष्कर मूल याद आ जाएगा। पू पुष्कर मूल थोड़ा रिलेट भी कर सकते हो। कुल से इजीली हमें कुल्लथ प्लांट याद आ जाएगा। इसके ल से हमें लांगली प्लांट इजीली याद आ जाएगा। कुष्ठ से हमें कुष्ठ एक प्लांट है जो कि डिटेल प्लांट है और डिटेल प्लांट में पढ़ा जाता है, और इस कु से हमें कुपीलू प्लांट याद आ जाएगा। या से हमें यवानी, पर्णयवानी, पार्श्विक यवानी, य से तीनों प्लांट यवानी, पर्णयवानी, पार्श्विक यवानी, तीनों प्लांट हमें इजीली याद आ जाएंगे। यवानी प्लांट एक डिटेल प्लांट है जिसे कि हम डिटेल प्लांट में पढ़ते हैं, और पर्णयवानी और पार्श्विक यवानी नॉन डिटेल प्लांट है और इन्हें हम नॉन डिटेल प्लांट्स में पढ़ते हैं। ठीक है, तो उससे हमें इजीली त्वक प्लांट याद आ जाएगा और वचा तो यहाँ है ही, तो वचा हम रिलेट भी कर सकते हैं, वचा हमें याद आ जाएगा। ग से हमें गुगलू प्लांट याद आ जाएगा और ज से हमें ज से इसके ज से हमें जीरक याद इजीली याद आ जाएगा। वृद्ध से हमें वृद्ध एला याद आ जाएगा और इसके ब से हमें भृति प्लांट को रिलेट भी कर सकते हो। ब तो भ्र भ्र से कौन सा प्लांट भ से भ्र से कौन सा प्लांट स्टार्ट होता है, तो नॉर्मली हमारे एक ही प्लांट है वो है ब्रीति, ठीक है। विडम्बना से हमें विडंग प्लांट याद आ जाएगा, इजीली रिलेट भी कर सकते हो, विडम विडंग रिलेट कर सकते हो। क से हमें कंटकारी, करबीर, कंपिलक तीनों प्लांट याद आ जाएंगे, कंटकारी, करवीर, कंपिलक। नी से हमें निर्गुंडी प्लांट याद आ जाएगा, नी निर्गुंडी। इसके च से हमें चव्या, चंद्रशूल, चित्रक तीनों प्लांट याद आ जाएंगे, च च चव्या, चंद्रशूल, चित्रक, ठीक है। ह से हमें हरिद्रा और हिंगू दोनों प्लांट याद आ जाएंगे। त से हमें तुलसी याद आ जाएगा। त्रिवृत तीन तिर तीन त्रिवृत तीन त्रिवृत थोड़ा लेट भी कर सकते हो, तीन से हमारा त्रिवृत प्लांट याद आ जाएगा। द्रोण पुष्पी तो द्रोण पुष्पी ही है। और फल से हमें दो फल याद आ जाएंगे, मदन फल और जाति फल। तो इस टाइप से हमारे टोटल हमें फोर्टी प्लांट्स मिल जाते हैं जिनका raspanchak की ये है। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट ट्रिक की ओर, जो है हमारी मैं जो है हमारी मैं सत्रह साल का एक दिन ज़रूर बनूंगा। इजी है, लर्न भी हो जाएगी। मैं सत्रह साल का एक दिन ज़रूर बनूंगा। कोई छट कोई छोटा बच्चा है जो कह रहा है कि मैं सत्रह साल का एक दिन ज़रूर बनूंगा। तो हमने पहले भी कहा था कि फर्स्ट वाला हमेशा हमारे रस को डिनोट करेगा, सेकंड वाला गुण को, थर्ड वीर्य, और यहाँ पे एक कंडीशन है कि हमें फोर्थ नहीं मिल रहा है। तो नॉर्मली अगर हमें फोर्थ नहीं मिल रहा हो तो हमें समझना है कि जो हमारा थर्ड है वही हमारा फोर्थ होगा, मतलब वीर्य का भी फर्स्ट वाला होगा और विपाक का भी फर्स्ट वाला होगा। तो अब चलो फ्लो चार्ट पे देखते हैं। तो म म से हम रिलेट भी कर लेंगे मधुर, तो raspanchak इसका हो जाएगा, raspanchak में रस का हो जाएगा मधुर रस, म से मधुर याद आ जाएगा, ठीक है। तो गुण के फर्स्ट और सेवन नंबर पे फ्लो चार्ट पे क्या है, तो गुण के हमारे फर्स्ट नंबर पे गुरु है और सातवें नंबर पे स्निग्ध है, तो इसका गुण हो जाएगा गुरु और स्निग्ध, ठीक है। बिरिया के फर्स्ट नंबर पे, तो बिरिया के फर्स्ट नंबर पे हमारे फ्लो चार्ट में शीत बिरिया है, तो इसका वीर्य हो जाएगा शीत बिरिया। उसके बाद विपाक के, और हमने बोला था जहाँ हमें ऐसी कंडीशन मिलेगी कि हमें फोर्थ वाला नहीं मिल रहा है तो हमें मान लेना है कि जो थर्ड वाला है वही फोर्थ वाला होगा, तो मतलब विपाक का भी फर्स्ट वाला। तो फ्लो चार्ट में विपाक के फर्स्ट नंबर पे मधुर, तो विपाक हो गया हमारा मधुर। तो ये रहे हमारे, तो ये रहा हमारा raspanchak. तो अब देखते हैं कि वे कौन-कौन से प्लांट हैं जिनका raspanchak रस, मधुर, गुण, गुरु, स्निग्ध, वीर्य, शीत और विपाक मधुर है। तो वो है हमारे सिर्फ और सिर्फ ये प्लांट्स, ये इलेवन प्लांट्स इस ये इलेवन प्लांट्स इसके अंदर आते हैं जिनका raspanchak की ये है। तो अब इनको भी देख लेते हैं कि इन्हें हमें कैसे और इन्हें हम कैसे ट्रिक से लर्न कर सकते हैं, तो देखते हैं। तो ट्रिक है, ये आशा करते हैं कि सारी सतह ठीक हो पंडित गोविंद जी, उसके लिए एक साल तक उष्ण तिलक लगाओ। अब मतलब इसे ऐसे याद रख सकते हैं कि जैसे हम पंडित जी से बोलते हैं कि पंडित जी आशा करते हैं कि हमारी सतह ठीक हो, तो उसके लिए हमें पंडित जी उपाय बता रहे हैं कि अगर तुम चाहते हो कि सब चीज़ें ठीक हो तो उसके लिए हमें एक साल तक क्या करना है, उष्ण तिलक लगाना है। तो इससे अब हम प्लांट भी देख लेते हैं। तो प्लांट है हमारी, य से हमें ईजिली यष्टि मधु प्लांट याद आ जाएगा, आ से हमें आरगवत प्लांट याद आ जाएगा, सा से हमें सालमली याद आ जाएगा, सा सालमली रिलेट भी कर सकते हो। सारी वा से ईजिली सारी वा याद आ जाएगा, सारी सारी वा। सता से ईजिली हमें सतावरी प्लांट याद आ जाएगा, गो से गोविंदा के गो से हमें गोचुर प्लांट याद आ जाएगा, वी से हमें विदा विदा विदारी प्लांट याद आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है कि जो हमने ये दूसरा लिखा है इसमें बात बाकी तो सब सेम होगा, रस मधुर होगा, गुण गुरु स्निग्ध होगा और विपाक मधुर, विपाक मधुर होगा, लेकिन इसका खाली वीर्य में चेंज होगा कि इनका वीर्य उष्ण होगा। मतलब कि जो हमें पंडित जी उपाय बता रहे हैं उसका उस उपाय में बात बाकी सब चीज़ें सेम होगी, बस विपाक हमारा बस सॉरी बस वीर्य हमारा उष्ण होगा। मतलब जो ये चार प्लांट है इनका वीर्य उष्ण बाद बाकी सेम raspanchak होगा, रस मधुर, गुण गुरु स्निग्ध और विपाक मधुर। तो ये भी देख लेते हैं ये कौन कौन से प्लांट है। एक से हमें एरंड प्लांट याद आ जाएगा, इसके ए से एरंड, साल से हमें सालपर्णी प्लांट याद आ जाएगा, तिलक के तिल से हमें तिल प्लांट याद आ जाएगा और क से हमें कपी कछु याद आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा सेकंड ट्रिक जिसमें कि हमारे ग्यारह प्लांट सिर्फ और सिर्फ ग्यारह प्लांट्स आते हैं। अब चलते हैं अपनी थर्ड और लास्ट ट्रिक की ओर। तो ये रही हमारी थर्ड ट्रिक जिसमें कि हमारे फोर्टी थ्री प्लांट्स आ जाते हैं। तो ये ट्रिक है हमारी पाँच छः पाँच छः Bollywood Hollywood B H Bollywood Hollywood movie देखी, उनमें भी एक बेस्ट और तीन एवरेज थी। मूवीज़ की स्टोरी तो हर किसी को याद रह जाती है, तो ये भी, ये ट्रिक भी इजीली याद रह जाएगी। इसे भी डिकोड कर लेते हैं। तो हमने पहले भी बोला था फर्स्ट वाला हमेशा हमारे रस को डिनोट करेगा, सेकंड गुण, थर्ड वीर्य और फोर्थ विभाग को। तो रस के चौथ, रस के पाँचवें और छठवें नंबर पे फ्लो चार्ट पे क्या है, तो रस के पाँचवें नंबर पे तिक्त और छठवें नंबर पे कसाई रस है। तो हमारा raspanchak का रस हो गया तिक्त और कसाई, ठीक है। उसके बाद बी और एच, तो बी अल्फ़ाबेट और एच अल्फ़ाबेट कौन कौन से नंबर पर आते हैं, तो ए बी, बी हमारा आ गया दूसरे नंबर पर, तो इसका और एच आता है हमारा सी डी ई F G H, H आता है हमारे आठवें नंबर पे। तो इसका गुण हो गया हमारा बी एच यानी कि लघु और रुक्ष। तो गुण हो गया हमारा लघु और रुक्ष, ठीक है। उसके बाद चलते हैं वीर्य के फर्स्ट नंबर पे। तो वीर्य के फर्स्ट नंबर पे हमारा शीत वीर्य है, तो हमारा वीर्य हो गया शीत वीर्य। उसके बाद चलते हैं विपाक पे। तो विपाक के थर्ड नंबर पे, तो विपाक के थर्ड नंबर पे हमारा कटु विपाक है, तो इसका विपाक हो गया हमारा कटु विपाक। तो ये आ गया हमारा raspanchak रस तिक्त कसाई गुण लघु रुक्ष वीर्य शीत और विपाक कटु। तो अब देख लेते हैं कि वे कौन-कौन से PLANT हैं जिनका raspanchak की ये है। तो ऐसे टोटल PLANTS हमारे 32 हैं। तो अब बात आती है कि इन्हें लर्न कैसे करें। तो चलो यार इसकी भी एक ट्रिक बनाइए, इन्हें भी देख लेते हैं। Easy trick है। तो ट्रिक है रोहित मामू अजनबी लोगों से भेदभाव कूट कूट कर करते हैं, पर उधार खरीद कर पर चंदन उधार खरीद कर लेते हैं। किसी के रोहित मामू हैं जो कि अजनबी लोगों से क्या भेदभाव कूट कूट कर करते हैं और चंदन उधार खरीद कर लेते हैं। फर्स्ट ट्रिक हमारी ये है जिस जो कि हमारी raspanchak की बिल्कुल सेम है। बस सेकंड ट्रिक में हमारा थोड़ा सा ये है कि बात बाकी तो सेम होगा जैसे कि हमारी सेकंड ट्रिक में था, बस इसमें वीर्य चेंज हो जाएगा, मतलब कि रस तिक्त कसाय रहेगा, गुण लघु रुक्ष होगा, वीर्य उष्ण और विपाक हमारा कटु ही रहेगा। तो चलिए दोनों ट्रिक को डिकोड भी कर लेते हैं और दोनों ट्रिक को देख भी लेते हैं। फर्स्ट ट्रिक है हमारी रोहित मामू अजनबी लोगों से भेदभाव कूट कूट कर करते हैं पर चंदन उधार खरीद कर लेते हैं। तो रोहित से हमें इजीली हमारा रोहितक PLANT याद आ जाएगा, रोहित रोहितक। माँ से हमें मायाफल याद आ जाएगा, माँ माँ मायाफल, या रेड भी कर सकते हो। मुँह से हमें मुस्ता PLANT याद आ जाएगा। और अजनबी के अ से हमें अर्जुन अशोक दोनों PLANT याद आ जाएंगे। और अर्जुन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट PLANT है, काफ़ी पूछा भी जाता है। ज से हमें तीन PLANT याद रखने हैं, जटामासी जम्बू जपा, जटामासी जम्बू जपा, ठीक है। न से हमें नींबू याद आ जाएगा, सॉरी नींब याद आ जाएगा। बी से हमें बीजक PLANT याद आ जाएगा। लो से हमें आ, लोगों के लो, लोगों के लो से हमें लोद्र PLANT याद आ जाएगा, ठीक है। व इसके व से हमें वासा PLANT याद आ जाएगा। कु से हमें कुट, कुट हम रिलेट भी कर सकते हैं, कुट के आगे कुट्टज रख सकते हो। और कटुकी को याद करने के लिए क तो यहाँ है ही, ट भी यहाँ है ही, बस इसकी मात्रा को हमें यहाँ लेके आना है। तो हमें कटु हो गया, तो कटु से ऐसा कौन सा PLANT है, तो कटु की ऐसा हम याद रख सकते हैं, तो कटु की हो गया, ठीक है। कर से, क से हमें कचनार PLANT याद आ जाएगा। ह से हमें हृदपत्री याद आ जाएगा। प से हमें दो PLANT याद आ जाएंगे, परपट और पाषाण भेद। पाषाण भेद बहुत इंपॉर्टेंट PLANT है, ठीक है। चंदन से हमें इजीली चंदन याद आ जाएगा, चंदन चंदन लिखा भी है। ऊ से हमें उसीर PLANT याद आ जाएगा। धा से हमें धातकी PLANT याद आ जाएगा। और ख खदी, ख, खरीद करके ख, ख से हमें खदीर PLANT याद आ जाएगा। तो ये रहे हमारे ऊपर वाले PLANT जो कि हमारे ट्रिक के सेम है, बट जो हमारी सेकंड ट्रिक है वो जो हमारी सेकंड ट्रिक है उसमें बस चेंज ये हो जाएगा कि यहाँ पे बिरिया हमारा उष्ण बिरिया हो जाएगा। तो अब सेकंड ट्रिक को भी देख लेते हैं। से-, सेकंड ट्रिक है हमारी मेष राशि वाले वरुण भाई पार्ट टाइम जॉब करने से फैन पंखा का बिल देना तो दूर की बात है, अपने लिए श्रृंगार दारू केसर तक नहीं ले सकते हैं। मतलब कोई भाई, कोई मेष राशि वाला वरुण भाई है जो कि पार्ट टाइम जॉब करता है, तो उससे दूसरा उसका दोस्त कह रहा है कि भाई अगर पार्ट टाइम जॉब करते हो तो पार्ट टाइम जॉब से तो भाई फ़ैन पंखा का बिल तो देना दूर की बात है, अपने लिए श्रृंगार मतलब कुछ सजने धजने की चीज़ें, दारू मेनली लड़कों की चॉइस होती है, और अपने लिए केसर तक नहीं ले सकते हैं। तो आज की डेट से ट्रिक रिलेट भी करती है कि सही बात है भाई, आजकल की छोटी पार्ट टाइम जॉब से तो कुछ भी किसी का नहीं होने वाला। तो चलिए इसे देख भी लेते हैं। तो मेष से हमें मेष श्रृंगी PLANT इजली याद आ जाएगा, और इसके म से हमें मंजिष्ठा भी याद आ जाएगा। मेष से मेष श्रृंगी याद आ जाएगा और म से मंजिष्ठा, ठीक है। सी से राशि के, सी से श्री शिवनाग सल्लकी, श्री शिवनाग सल्लकी। ल से हमें लताकरंश याद आ जाएगा। वरुण तो वरुणी PLANT है, और ये बी वरुण से हमें वरुण इजली याद आ जाएगा। पाट से हमें पाटला, पाट पाटला याद आ जाएगा, और पा के इसी के पास है पारिजात PLANT इजली याद आ जाएगा। जॉब, जॉब के जा से जाति आ जाएगा। से से हमें सेरियक, सर्पगंधा, सप्तपर्ण, तीनों PLANT इंपॉर्टेंट है, आ जाएंगे। फैन, तो ऐसा कौन सा PLANT है, आई फैन, फैन थोड़ा रिलेट भी कर सकते हो कि जिसके पीछे फैन आता है, तो ऐसा हमारा PLANT है आई फैन। पुंखा, पंखा या पुंखा से हमें सरपुंखा PLANT याद आ जाएगा। का से हमें कालमेघ PLANT इजीली याद आ जाएगा। बिल से हमें बिल्व PLANT और ब्राह्मी इजीली याद आ जाएंगे। बिल, बिल्व रिलेट भी कर लोगे। अ से हमें अग्निमंथ PLANT याद रख लेना है। श्रृंगाकार के कर, क से करकट और श्रृंग तो यहाँ है ही, तो श्रृंगी, करकट श्रृंगी रिलेट भी कर सकते हो। दारू से हमें इजीली दारू हरिद्रा PLANT याद आ जाएगा, और केसर से नाग केसर PLANT याद आ जाएगा। तो ये रहे हमारे 43 PLANT जिनका raspanchak की ये है। बस इसमें थोड़ा सा ये याद रखना है कि जो हमारा फर्स्ट वाला होगा वो तो डायरेक्टली हमारी ट्रिक से रिलेट करेगा, लेकिन जो सेकंड वाला होगा उसमें करेगा तो ट्रिक से रिलेट ही, बस उसमें हमें ये ध्यान रखना है कि उसमें वीर्य हमें खाली चेंज करना है और वीर्य हमारा उष्ण वीर्य होगा।
ये थी हमारी सिर्फ थ्री ट्रिक्स जिसमें कि हमने हंड्रेड से ऊपर प्लांट को कवर कर लिया है। अब बात करते हैं कुछ ऐसे प्लांट भी हैं जो ना कि फर्स्ट ट्रिक में आते हैं, ना सेकंड ट्रिक में आते हैं और ना ही थर्ड ट्रिक में आते हैं, जिन्हें कि हम एक्सेप्शन या अपवाद बोल सकते हैं। तो अब उन्हें भी देख लेते हैं वो कौन कौन से प्लांट हैं। वो है हमारे हरितकी, आमलकी, बिभीतकी, भल्लातक, अश्वगंधा, गंबारी, गुड़ुची, ज्योतिष्मती, मंडुकपर्णी, पिपली, पुनर्नवा, ये सभी। तो ये सब प्लांट वो हैं जो ना हमारी फर्स्ट ट्रिक में इंक्लूडेड है, ना हमारी फर्स्ट ना हमारी फर्स्ट ट्रिक में इंक्लूड होते हैं, ना सेकंड ना थर्ड। ये प्लांट्स एक्सेप्शन तो है ही, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट भी है, काफ़ी पूछे जाते हैं। जैसे कि हरित की, आम्ल की, विविध की, जिन्हें कि हम त्रिफला भी कहते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। भल्लातक पूछा जाता है, गंबारी पूछा जाता है। इनकी भी हम ऐसी ही इजी इजी ट्रिक बनाकर इनको कवर कर सकते हैं। जैसे कि शंखपुष्पी, जिसका बॉटनिकल नेम कॉन्वोलुलस प्लूरिकैलिस और कॉन्वोलुलेसी इसकी फैमिली होती है, इसकी ट्रिक है फाइव जी टी ए। तो जी टी ए गेम तो सबने खेला ही होगा, तो इसकी ट्रिक है हमारी फाइव जी टी ए। तो इस टाइप से हम इनकी भी ट्रिक बनाकर इनके raspanchak को लर्न कर सकते हैं। बस इसके लिए हमें मेनली हमारा फ्लो चार्ट लर्न होना चाहिए। फ्लो चार्ट में भी ऐसी कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। रस का सीक्वेंस भी सबको याद है, वीर्य का भी सबको याद है, विपाक को भी, विपाक का भी सबको याद ही होगा ऑलमोस्ट। बस बात हमारे गुण की आ जाती है। तो गुण में अगर आपको ज़्यादा दिक्कत है तो आप टेन तक याद कर लें। इससे ये भी फ़ायदा होगा कि आपको अष्टविध वीर्य याद करने की ज़रूरत नहीं है। इसे मैं आपको ईज़िली mnemonics से बता दूंगा। बस इसके लिए भी आपको ये सीक्वेंस लर्न होना चाहिए। तो ये थी हमारी raspanchak की ट्रिक, जिसमें कि हम ऑलमोस्ट हंड्रेड एवं प्लांट को कवर कर चुके हैं। तो वीडियो के स्टार्टिंग में हमने बोला भी था कि हमें पेपर टू को कैसे प्रिपेयर करना है। तो ये रहा हमारा पेपर टू का सिलेबस, जिसमें कि हमसे मोस्टली प्लांट पूछे जाते हैं। तो डिटेल प्लांट जो कि हमारे 106 प्लांट है, उसमें हमारा 70 मार्क्स का पूछा जाता है। डिटेल प्लांट सिर्फ 106 प्लांट है जिनमें कि हमारे 70 मार्क्स का पूछा जाता है। इन 106 प्लांट को भी आप देखोगे तो इनमें से मोस्टली मैक्सिमम 80 या 70 होंगे जो प्लांट्स की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाद बाकी इनमें भी ऐसे कुछ प्लांट हैं जो कि बहुत ही कम पूछे जाते हैं या पूछे ही नहीं जाते हैं, ठीक है। उसके बाद करते हैं नॉन डिटेल प्लांट की। ये हमारे 145 एबव प्लांट होते हैं और इनमें से EXAM में मैक्सिमम 10 मार्क्स का पूछा जाता है।
और जांगम, उसके बाद आता है हमारा जानतम द्रव्य। जानतम द्रव्य सिर्फ तीन है, कस्तूरी, गोरोचन और मृगश्रृंग। तो इसमें से हमारा लगभग फाइव या टेन मार्क्स का पूछा जाता है। सिर्फ तीन है और इनमें से डन होता है कि एक न एक EXAM में पूछा ही जाता है, जिनके, जिनमें ही हमें फाइव या टेन मार्क्स का पूछा जाता है। और उसके बाद होता है हमारा अन्नपान उपयोगी वर्ग। तो इसमें टोटल नौ वर्ग होते हैं, इनमें भी ये तीन ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसके बाद इन और जो वर्ग बचते हैं उन्हें भी थोड़ा सा रीडिंग कर ले। तो मोस्टली लोग गलती यहाँ क्या करते हैं कि जो हमारे डिटेल PLANT है उन्हें तो पढ़ना है, ये तो ठीक है, बट वो नॉन डिटेल PLANT को भी उतना ही इम्पोर्टेंस दे देते हैं जितना कि हमें डिटेल को देना है। अगर नॉन डिटेल PLANT का देखें तो उनमें से हमें मैक्सिमम टेन या फिफ्टीन मार्क्स का, फिफ्टीन मैक्सिमम है कि फिफ्टीन मार्क्स का पूछा जाएगा, और वो भी one eighty, one forty five से एबव PLANT है। तो नॉन डिटेल PLANT को आप यहाँ से नेगलेक्ट कर सकते हो कि इस पर हमें उतना फोकस नहीं करना है। पहले अगर हमारे ये eighty two, eighty to seventy plants cover हो जाते हैं, उसके बाद हमारे जानतम द्रव्य कवर हो जाते हैं, उसके बाद हमारे जो ये अन्नपान उपयोगी नौ वर्ग है, अगर हम इनको भी कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद आप नॉन डिटेल PLANT की ओर जाए, जिसमें कि हमें raspanchak पे नॉन डिटेल PLANT के raspanchak ये सब चीज़ें याद करने की ज़रूरत नहीं है। बस इसमें जो आपको इम्पोर्टेंट प्लांट्स लगते हैं उनके बॉटनिकल नेम, फैमिली, बस थोड़ा सा उनका जो इम्पोर्टेंट यूज़ है उसे लेके चलो, तो इतना ही इसमें सफिशेंट होता है। तो हमें नॉन डिटेल PLANT वैसे तो अगर हमारे ये चीज़ें कवर हो जाती हैं उसके बाद इसे हमें देखना है, नहीं तो आप इसे नेगलेक्ट भी कर सकते हो। अगर आपके पास कम टाइम है तो आप नॉन डिटेल PLANTS को नेगलेक्ट कर सकते हो, तो नॉन डिटेल PLANT को नेगलेक्ट कर सकते हो। बस डिटेल्स PLANT, जांगम द्रव्य और अनुपयोगी, अन्नपान उपयोगी वर्ग, इन पे ज़्यादा फोकस करें कंपेयर टू दिस। तो आज के टॉपिक हमारे यहीं ख़त्म होते हैं। सो होप कि आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। So please like, comment and subscribe my YouTube channel.